लो जी फाइनली Tata Motors ने Tata Curvv को दुनिया के सामने अनवील कर दिया है, जहां मैंने इस न्यूज़ को लेकर तीन चार दिन पहले एक वीडियो के जरिए न्यूज़ अपडेट दी थी कि कंपनी 19 तारीख को अपनी Tata Curvv EV को दुनिया के सामने लाने जा रही है। हालांकि इस खबर पर सभी को डाउट हो रहा था, क्योंकि खबरों में Tata Motors ने 7 अगस्त को Tata Curvv को लॉन्च करने की बात कही थी, लेकिन मैंने उस वीडियो में स्पेशली ये मेंशन किया था कि कंपनी Tata Curvv को 19 जुलाई को दुनिया के सामने अनवील करेगी और ऐसा जस्ट अभी अभी हुआ है, जहां Tata Motors ने आखिरकार अपनी Curvv कूपे एसयूवी के प्रोडक्शन वर्जन के एक्सटीरियर का खुलासा कर दिया है। जैसे कि कंपनी ने Curvv को सबसे पहले अप्रैल 2022 में इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट के तौर पर और फिर जनवरी 2023 में इसके आईसीई फॉर्म में शोकेस किया था। हालांकि कंपनी ने Tata Curvv के एक्सटीरियर का खुलासा कर दिया है, लेकिन अभी भी कंपनी ने Tata Curvv के इंटीरियर का खुलासा नहीं किया है, जिसे कि कंपनी 7 अगस्त को इसकी कीमत के साथ ही दुनिया के सामने लेकर आएगी। चलिए अब जान लेते हैं दुनिया के सामने आई Tata Curvv के बारे में काफी डिटेल में कि इसमें अब कॉन्सेप्ट मॉडल के अलावा क्या कुछ बदला है और कंपनी ने क्या कुछ इसमें ऐड किया है। तो जैसे कि Tata Motors का एक लंबा इतिहास रहा है, जहां कंपनी अपने लॉन्च किए गए प्रोडक्ट को दिखाए गए कॉन्सेप्ट मॉडल के लगभग 95% तक वैसे की वैसी ही गाड़ी रहती है। तो Tata Curvv के मामले में भी एक्सपेक्टेड था और यहाँ पर प्रोडक्शन रेडी मॉडल में कुछ चीजों को बदला गया है, जैसे कि EV के बाहरी कैमरों की जगह पर normal outside rear view mirror concept में दिखाए गए डे टाइम रनिंग लैंप अब बोनट तक नहीं फैले हैं और स्प्लिट रियर स्पॉइलर अब एक छोटी यूनिट के तौर पर दिया गया है। चलिए जान लेते हैं Tata Curvv के बाहरी Design को पूरी डिटेल के साथ। तो सामने से Curvv नेक्सॉन के जैसे ही दिखती है जिस पर यह आधारित है और Tata Curvv के आईसीई और EV मॉडल्स के बीच में कुछ अंतर दिए गए हैं। वहीं Tata Curvv EV में पंच EV की तरह ही इसके फ्रंट में चार्जिंग स्लॉट दिया गया है और इसके निचले बम्पर में वर्टिकल स्टाइलिंग्स दी गई हैं। वहीं इसके आईसीई मॉडल में इसके लोअर बम्पर और ग्रिल एरिया में स्मॉल हॉरिजॉन्टल एलिमेंट्स दिए गए हैं। इसके अलावा दोनों ही वेरिएंट्स में हेडलाइट्स के लिए त्रिकोणीय हाउसिंग और डे टाइम रनिंग लाइट्स इसके चौड़ाई तक फैले हुए हैं। हालांकि Tata Curvv के फ्रंट को छोड़ दिया जाए तो ये नेक्सॉन से बहुत ज्यादा अलग है, जहां पर ये टाटा नेक्सॉन से ज्यादा लंबी और इसमें एक कूपे स्टाइल छत दी गई है। बात करूं व्हील आर्च की तो इसमें चौकोर आकार के व्हील आर्च दिए गए हैं। वहीं आईसीई संस्करण में लेफ्ट रियर फेंडर पर एक फ्यूल लिड दी गई है और साथ ही इसमें फाइव स्पोक एलॉय व्हील्स भी दिए गए हैं। हालांकि आईसीई के विपरीत EV Curvv में अलग Design के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं जो कि ज्यादा एरो एफिशिएंट हैं। इसके अलावा दोनों ही कारों में pop out flush door handles और इसमें दी गई ब्लैक क्लैडिंग कॉमन है। बात करूं इसके रियर Design की तो पीछे की तरफ दोनों कारों में रूफ टॉप माउंटेड स्पॉइलर दिया गया है जो कि एक सिंगल पीस यूनिट है और ये कॉन्सेप्ट कार में मिलने वाले स्पॉइलर से अलग किए गए स्पॉइलर की नकल करते हुए बीच से थोड़ा सा झुका हुआ है। इसके अलावा दोनों ही वेरिएंट्स में टेल लाइट्स कॉमन है और टाटा लोगो यूनिट के ऊपर पीछे की तरफ फैला हुआ है। वहीं दोनों कारों में लोअर बम्पर सेक्शन भी सिल्वर ट्रिम में फिनिश किया गया है और आईसीई वर्जन में एग्जॉस्ट नीचे की तरफ छिपा हुआ है। इन सब बाहरी Features के अलावा इस गाड़ी में एक बहुत बड़ी पैनोरामिक सनरूफ भी दी गई है, जो कि इस गाड़ी का one of the attractive point है। हालांकि कंपनी ने Tata Curvv को दुनिया के सामने अनवील करते हुए इसके इंटीरियर के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है, लेकिन इसके इंटीरियर के बारे में काफी सटीक खबरें निकलकर सामने आ रही हैं और इन खबरों की माने तो Tata Curvv में नेक्सॉन से बहुत कुछ लिया गया है, जैसे कि स्टीयरिंग के ऊपर इल्यूमिनेटेड लोगो और two spoke steering wheel, floating touch screen और टच पैनल कंट्रोल्स। हालांकि Tata Motors का कहना है कि इसके इंटीरियर में कई डिफरेंट कलर स्कीम्स दिए जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं इसकी कीमत के बारे में। तो Tata Motors सबसे पहले इलेक्ट्रिक Curvv को लॉन्च करेगी, जिसकी उम्मीद सभी को 7 अगस्त को है और इसके बाद पेट्रोल और डीजल वर्जन लॉन्च किए जाएंगे। वहीं Tata Motors का कहना है कि इसके बॉडी स्टाइल इसे एक खास पेशकश बनाते हैं और इसकी कीमत, पावर ट्रेन ऑप्शंस और कई वेरिएंट ये सुनिश्चित करेंगे कि ये मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में अपने राइवल्स को टक्कर दे सके। और साथ ही कंपनी का कहना है कि ये पंच और नेक्सॉन की तरह अपने सेगमेंट की लीडर बन सकती है। रही बात इसकी कीमत की, तो हालांकि कंपनी ने इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन खबरों की माने तो Tata Curvv EV की कीमत 20 लाख रुपए से शुरू हो सकती है। वहीं कंपनी इसके पेट्रोल वेरिएंट की कीमत 10 से 11 लाख रुपए के बीच में शुरू कर सकती है। तो गाइज ये थी अभी अभी दुनिया के सामने आई Tata Curvv के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव अ गुड डे।